दोस्तों यहाँ पर एक बात ध्यान से सुन लो, क्योंकि बहुत सारे लपड़ झंडिस मुझे रोज़ कमेंट करके बोलते हैं भैया हमारे फ़ोन में यहाँ पर रोम डाल के दे दो। तो अगर आपके फ़ोन के लिए रोम अवेलेबल ही नहीं है तो हम कैसे डाल के दे देंगे? हम क्या, ना जैकब भैया, ना यहाँ पर स्टीव जॉब भैया, ना यहाँ पर गूगल के सुंदर पिचाई भैया, कोई भी डाल के नहीं दे पाएगा। सूचना जनहित में जारी। Okay bye. दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे लोग मुझको बोल रहे थे कि ये लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है और AOSP क्या होता है, दोनों के बीच में समानता क्या है, डिफरेंस क्या है, कैसे जो है दोनों जुड़वा भाई नहीं हैं। यहाँ पर आज हम इस बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों जो है बहुत सारे टाइम आपने जब custom rom यूज़ कर रहे होंगे, lineage os बेस्ड आपने देखी होगी कि ये जो custom rom है ये लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम बेस्ड है, या ये जो custom rom है ये AOSP बेस्ड है। तो आखिरकार दोनों में डिफरेंस क्या होता है एंड कैसे यहाँ पर जो है आप दोनों में से एक पर्टिकुलर रोम को सेलेक्ट कर सकते हैं अपने यूसेज के हिसाब से, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखते रहिए एंड अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि यहाँ पर भारी तबाही होने वाली है। सो चलिए लेट्स बिगिन। नाउ गाइज यहाँ पर कितने लोगों ने लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ किया है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना एंड बेस्ट फीचर कौन सा लगा वो भी जरूर बताना। नाउ एक सवाल सभी के मन में सबसे पहला आ रहा होगा, क्या ये लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम जो है android नहीं है, क्या ये AOSP बेस्ड नहीं है एंड क्या इसमें यहाँ पर अलग चीज़ें हैं जो इसे AOSP से अलग बनाता है। तो यहाँ पर मैं आपको एक डाउट जो है सबसे पहले क्लियर कर देता हूँ। ये जो लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम है ये भी AOSP के ही अंडर आता है। AOSP क्या होता है? Android ओपन सोर्स प्रोजेक्ट। यहाँ पर मतलब कि android की कुछ फाइलें यहाँ पर गूगल वालों ने डाल दी है, उन फाइलों को यूज़ करके लोग अपने हिसाब से रोम बना लेते हैं। तो यहाँ पर lineage os भी जो है android से ही मॉडिफाइड होके बना। ये मत सोचिए कि उसे iOS से निकाल के अलग सोर्स कोड डाल के सारी चीज़ें मक्खन मलाई मार के डाल के उसमें दे दिया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर लाइनेज भी जो है android के ओपन सोर्स प्रोजेक्ट से ही आता है। यहाँ पर अब बात करते हैं तो अगर ये दोनों साथ में आते हैं तो AOSP और लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों को अलग अलग क्यों कहलाते हैं भला भाई? तो यहाँ पर मैं आपको बताऊं तो जो AOSP Based ROM होती है उसमें आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि यहाँ पर आपको गूगल के बहुत सारे ऐप्स देखने को मिलते हैं। जैसे कि जब भी आप कोई भी AOSP रोम को इंस्टॉल करेंगे तो अगर आपने जी ऐप्स फ्लैश नहीं भी किया है तब भी आपको कैलकुलेटर गूगल की तरफ से देखने को मिलेगा, या यहाँ पर आपको क्रोम देखने को मिल जाएगा, या यहाँ पर फोटो गैलरी जो गूगल की तरफ से आती है वो देखने को मिलेगा। एंड ऐसे ही बहुत सारे गूगल के सर्विसेज होते हैं जो आपको देखने को मिल जाएंगे अगर आप गूगल ऐप्स को फ्लैश नहीं करेंगे तब भी। तो यहाँ पर जो है जो AOSP based ROM होती है वो यहाँ पर गूगल ऐप्स को यूज़ करती है, चाहे वो कैलकुलेटर उसका यूज़ कीजिए या यहाँ पर और कुछ चीज़ें यूज़ कीजिए, तो उसमें जो है गूगल की सर्विसेज आती हैं, चाहे आप जी ऐप्स फ्लैश कीजिए नहीं कीजिए। एंड वहीं पे अब बात करें लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम एकमात्र ऐसा सिस्टम है जिसमें गूगल की कोई सर्विसेज आपको देखने को नहीं मिलती है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर इवन गूगल का कैलकुलेटर, गूगल के क्रोम कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। इवन यहाँ पर जो है आपको Google apps, Google Play Store, Google services कुछ भी देखने को नहीं मिलती है।
बट आपको आज के टाइम पे ऑप्शन मिल जाता है कि आप यहाँ पर जी ऐप्स को फ्लैश करके जो है यहाँ पर लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम में गूगल ऐप्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप गूगल प्ले स्टोर को नहीं चला पाएंगे लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम में। जस्ट यहाँ पर जो है लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम एक मॉडिफाइड वर्जन है AOSP रोम का। तो AOSP रोम में गूगल सर्विसेज मिलती है, लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम में यहाँ पर कोई भी गूगल सर्विसेज देखने को नहीं मिलती है। उसको बनाए ऐसा है कि यहाँ पर जितनी भी गूगल की सर्विसेज है उसे एक्सट्रैक्ट आउट करके निकाल दिया है बाहर एंड बाकी रोम को मॉडिफाई करके बिल्कुल कड़ची तोड़ परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पर आप सभी के लिए बनाया। तभी जो है बोला जाता है यहाँ पर लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम जो रोम होती है उनमें कस्टमाइजेशन काफ़ी अच्छा खासा तगड़ा देखने को मिलता है एंड इवन वहाँ पर जो है सिक्योरिटी के कुछ फीचर्स हैं जो यहाँ पर AOSP रोम से भी अच्छे हैं। यहाँ पर इन शॉर्ट बोला जाए Lineage operating system is equal to AOSP ROM minus Google app services. So सारी गूगल ऐप सर्विसेज हटा दी तो यहाँ पर जो है AOSP रोम में से तो वो बन जाता है लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम, प्लस थोड़े से मॉडिफिकेशन भी ऐड कर दिए डेवलपर्स के। नाउ यहाँ पर अभी ऐसा क्यों किया जाता है कि लाइनेज को अलग बनाया जाता है, AOSP को अलग बनाया जाता है? तो यहाँ पर मैं आपको बोलना चाहूँगा कि डेवलपर्स जो हैं अपने अपने दिमाग के हिसाब से यहाँ पर अपनी अपनी जो रुचियाँ होती है, जो हॉबीज़ होती हैं, अपने अपने यूसेज के हिसाब से जो है रोम को बनाते हैं। तो बहुत सारे लोगों को शायद गूगल सर्विसेज पसंद नहीं आती होगी, I don't know कितने लोगों को नहीं आती, जितने लोगों को नहीं आती नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे को तो पसंद आती है, मैं गूगल सर्विसेज को यूज़ किए बिना शायद एक भी दिन जिंदा नहीं रह पाऊंगा। ज़्यादा हो गया। तो गाइस यहाँ पर जो लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसमें आपको कैलकुलेटर, गैलरी वगैरह सब कुछ मिलेगा, लेकिन वो गूगल का कुछ नहीं होगा, वो किसी डेवलपर के थ्रू यहाँ पर जो है मॉडिफाइड किया हुआ या बनाया हुआ आपको वो सब देखने को मिलेगा। सो ये चीज़ें जो है काफ़ी यहाँ पर अलग बना देती है लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम को। ना यहाँ पर थोड़ा सा टेक्निकल टर्म में बात करें तो जो AOSP Based ROM होती है वो बेयर बोन होती है। यहाँ पर उसमें हर एक पैच की ज़रूरत पड़ती है जिससे आपका फ़ोन बूट हो पाएगा। सो एक स्पेसिफिक फ़ोन के लिए सारे पैचेस अवेलेबल होंगे तभी जो है एक AOSP रोम बन पाएगी जो अच्छे से आपके फ़ोन में वर्क करेगी। अगर पैचेस अवेलेबल नहीं होंगे तो आपकी custom rom बिल्कुल भी यूज़ करने लायक नहीं होगी एंड इवन वो बूट भी ना हो। बट लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम के केस में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वहाँ पर सारे पैचेस प्री इंस्टॉल्ड होते हैं उसमें, तभी यहाँ पर जो है बहुत सारी आपने custom rom देखी होंगी जिसमें लिखा होता है कि based on Lineage operating system. So उनका बेस जो है बना हुआ है लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम में। मतलब ये फ़ोन है, इसमें जो है आपको यूआई देखने को मिलता है, उसे मेम यूआई या कलर ऑपरेटिंग सिस्टम या ऑक्सीजन ऑपरेटिंग सिस्टम ये सब कहने को, उसके नीचे एक बेस होता है जो सारे फंक्शंस को यहाँ पर काम में ला रही होती है। तो वो बेस होता है लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम का। एंड ऊपर से अगर थोड़ा बहुत आपको लुक वगैरह दे के दे दिया है उस custom rom को अलग नाम से फिर जानते हैं, बट बेस जो है उसका लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम पे बेस्ड है। तभी यहाँ पर जो है लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम ज़्यादा डिवाइसेस के लिए अवेलेबल है एंड लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम काफ़ी पुराने टाइम से चला हुआ आ रहा है, मतलब पहले ये साइनोजन मोड के नाम से जाना जाता था। एंड मेरे को याद है मैंने यहाँ पर फर्स्ट टाइम या सेकंड टाइम जब भी जब स्टार्टिंग में यूज़ की थी तो साइनोजन मोड काफ़ी जानी मानी तब की भी रोम है, बीच में थोड़ा सा बंद हो गया था डेवलपमेंट, अब दोबारा से चालू हो गया। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर जाके आप देख सकते हैं कि आपके फ़ोन के लिए अवेलेबल है कि नहीं है। अगर है तो आप डेफिनेटली यूज़ करेंगे, आपको काफ़ी मज़ा आएगा। इवन यहाँ पर आपको लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम में थर्ड पार्टी ड्राइवर्स देखने को मिल जाएंगे, जिसकी वजह से जो है शायद आपकी थोड़ी सी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाए या यहाँ पर थोड़ा सा आपका बैटरी बैकअप बूस्ट हो जाए। सो ये सारी चीज़ें जो है आपको लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम में देखने को मिलती है। So Lineage operating system is nothing but an AOSP without Google services and उसमें यहाँ पर आपको थर्ड पार्टी ड्राइवर्स देखने को मिल रहे हैं, प्लस कुछ सिक्योरिटी पैचेस यहाँ पर एडिशनल इंस्टॉल किए हैं, प्लस यहाँ पर मॉडिफाइड किया गया है उसे। तो ये जो है इस रोम को हम कहलाते हैं Lineage operating system. So guys I hope so आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे लाइनेज ऑपरेटिंग सिस्टम के रिगार्डिंग। अगर अब भी आपके मन में कोई डाउट है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन कीजिए, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी हमारे ग्रुप में। तो इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करेंगे, मिलते हैं ऐसी किसी न्यू इंटरेस्टिंग धांसू वीडियो के साथ। टिल then जय Hind, take care and stay fit. So guys यहाँ पर आज का विचार काफ़ी अच्छा विचार है, ध्यान से सुनिएगा। बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो। बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो। मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो।